सभी मित्रों को राम राम। मित्रों एक बार फिर से स्वागत है और इस कड़ियों में हम एंट्री कर रहे हैं राजस्थान की नदियों में। देखिए बहुत कम समय में आपको बेहतर ज्ञान देने का प्रयास किया जा रहा है साथियों, आप इसका लाभ उठाएं और बहुत अच्छी तरीके से एक एक मिनट को समझें। मात्र मैं यहाँ दो मिनट का समय लूंगा साथियों और आप लोगों को यहाँ एक प्रश्न कोशिश कर रहा हूं मैं यहाँ को आपको देने की। ये देखिए लूनी नदी आप लोग पढ़ते हो, लूनी नदी, ये लूनी नदी है साथियों, यहाँ से आपके नाग पहाड़ अजमेर से उद्गम होता है और ये आपके कच्छ की खाड़ी होती है, अपना जल जो है साथियों अरब सागर में ले जाती है। ध्यान रखें आप लोग। इसकी दो सहायक नदियां अपने आप में आपको सवाल देने का प्रयास करती हैं। एक नदी है जोजड़ी और एक नदी है साथियों जवाई नदी। ये दोनों नदियों से आपका सवाल बनता है लूनी की सहायक में से। देखिए जोजड़ी नदी है, इसका आप उद्गम देखेंगे साथियों तो यहाँ पहले मानचित्र में समझ ले, ये नागौर से इस नदी का उद्गम होता है। नागौर से उत्तर तरफ से आती है और यहाँ से आती हुई साथियों ये जो अपना जल है, ये जल कहाँ ले जाती है, आपके लूणे में ले जाती है। इसका मतलब जो नदियां हैं उनका सभी का साथियों जो आप लोगों के निकास है, उद्गम है, वे आपके अरावली पर्वतमाला से है, यानी इस अवर से नहीं है। अगर इस अवर से देखें हम तो एक ही नदी है साथियों जोजड़ी, यानी दाहिनी अवर से लूनी में जो जल डालती है साथियों वे नदी कौन सी है आप लोगों के, आपके कौन सी है, जोजड़ी। एकमात्र नदी जिसका साथियों आप लोग उद्गम है, वे ध्यान रखें आप लोग उद्गम कहाँ से नहीं है, अरावली की पहाड़ियों से नहीं है। ध्यान रखना आप लोग, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा। वे नदी साथियों जो अपना जल है जो लूणी में दाईं ओर से डालती है, या एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम साथियों उधर से होता है, उत्तर तरफ से होता है, ये ध्यान रखें आप लोग। और वे अरब सागर अरावली से उसका उद्गम नहीं होता। अच्छा क्वेश्चन है। तो नागौर से उद्गम हुआ इस नदी का, कहां से, पोड़लू गांव से देखिए, और खेजड़ली खुर्द गांव है साथियों जोधपुर में। क्या कहा मैंने, खेजड़ली खुर्द गांव है जोधपुर में। यहां से लूणी नदी में साथियों इसका विलय होता है। और अपवा क्षेत्र में आने वाले जिले कौन से है, नागौर और जोधपुर है। कौन से है, नागौर और जोधपुर है। अब बात करते हैं साथियों जवाई नदी। देखिए जवाई नदी का जो उद्गम है वे आपके पाली जिले की बाली तहसील के गोरिया गांव से। नीचे की तरफ साथियों ये आप लोगों के पाली है यहाँ पे, और पाली जो है पाली जिले की बाली तहसील के गोरिया गांव से इस नदी का उद्गम होता है। उद्गम होने के बाद देखिए आप लोग ये अपना जल पाली से ले जाती है, पाली के बाद जालोर, जालोर के बाद बाड़मेर। तो यहां तो नागौर और जोधपुर है। और ध्यान रखना इस पे जोधपुर में साथियों इस नदी पर जसवंत सागर बांध भी बना हुआ है। जवाई नदी के अपवाह क्षेत्र में कौन से ये नदी कौन से जिलों में नहीं बहती है, ऐसे सवाल आपके बन सकते हैं। तो आप आराम से बताएंगे गुरुजी तीन जिले हैं। देखो पाली से उद्गम है, उसके बाद जालोर है, उसके बाद बाड़मेर में साथियों गुड़ा गांव है, वहां जाके लूणी में मिल जाती है। अब एक इंपॉर्टेंट ये है कि पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है वे जवाई बांध साथियों इस नदी पर है। जवाई बांध पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध, पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध जवाई बांध यहां है साथियों, जिसे मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं, जवाई बांध पाली में। अब इसमें साथियों जो पानी की जलापूर्ति की जाती है, सेही नदी से एक जल सुरंग बना के इसमें पानी डाला जा रहा है उदयपुर से, तो उदयपुर की सेही नदी के द्वारा साथियों जलापूर्ति की जाती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा। तो जवाई नदी तीन जिलों में बहती है साथियों, उद्गम पाली, फिर जालोर, फिर बाड़मेर।
एक नदी आपको खारी पढ़ने को मिलती है, खारी नदी तीन जगह पढ़ने को मिलेगी। एक साथियों आपके बनास नदी की सहायक नदी जो बंगाल खाड़ी का अपवाह तंत्र है, एक खारी सांबर झील में गिरेगी और एक खारी साथियों आप लोगों के अरब सागरीय अपवाह तंत्र का हिस्सा है। तो ये खारी नदी का उद्गम देखो ये रहा कि आप लोगों को शेर गांव पड़ता है सिरोही से, और सिरोही के शेर गांव से उद्गम होने के बाद जालोर में सायला गांव पड़ता है, वहां जाके किसके सहायक बन जाती है ये, ये ध्यान रखना साथियों, जवाई की सहायक बन जाती है। तो यहाँ खारी नदी, ये गौर देखिए, ये खारी, खारी का उद्गम यहां से हो रहा है। क्या कहा मैंने, ये खारी, खारी का उद्गम यहां से हो रहा है शेर गांव से, और साथियों जालोर में जाके सायला गांव में ये कहां मिल जाती है आपके जवाई नदी में। तो अच्छे फैक्ट बन सकते हैं आप लोगों के, शानदार फैक्ट बन सकते हैं, तो ये ध्यान रखें साथियों। तो वहां जसवंत सागर बांध और यहां जवाई बांध, जिसे मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं साथियों। PDF टेलीग्राम पे डालूंगा, वहां से प्राप्त कर लेना। और लगातार आप बने, स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, छोटा है, बाकी आप लगातार हमारे साथ बने रहे साथियों। जो भाई नया हो, बहन नया हो, चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा परिवार का हिस्सा बने। धन्यवाद, राम राम साहब। और घर वालों को राम राम कहना, मेरा गुरुजी ने राम राम कहा है।